Students, good evening to all. आज 4 अगस्त 2021 को class twelfth subject chemistry chapter one solid state part eleven की एक वर्कशीट आई है और वर्कशीट में तीन सवाल हैं, तीनों सवालों को देखते हैं। पहला सवाल है, द्विविम वर्ग निबिड़ संकुलन की उपसह संयोजन संख्या कितनी होती है? तो द्विविम का मतलब तो होता है एक एक्स एक्सिस पे और एक वाई एक्सिस पे, यदि अवयवी कण बढ़ रहे हैं तो उसको कहते हैं द्विविम। वर्ग का मतलब यहाँ कोई स्क्वायर या वर्ग निर्मित हो रहा है। उपसह संयोजन संख्या का मतलब होता है कोई एक अवयवी कण अन्य कितने अवयवी कणों के संपर्क में है, या एक व्यक्ति जैसे कितने व्यक्तियों के संपर्क में है, वो उसकी डायरेक्ट अटैचमेंट कितनों के साथ है, वो उसकी उपसह संयोजन संख्या कहलाती है। इनकी बात अपन करेंगे। तो पहला सवाल देखो, द्विविम वर्ग निबिड़ संकुलन की उपसह संयोजन संख्या कितनी होती है? तो द्विविम वर्ग निबिड़ संकुलन में क्या करते हैं, देखो एक अवयवी कणों की लेयर है ए, इससे सटा करके दूसरी पंक्ति इस प्रकार से रखते हैं कि ए पंक्ति के अवयवी कण क्या करें, बी पंक्ति द्वारा पुनरावृत हो। ये हो गई एक्स एक्सिस, ये हो गई वाई एक्सिस। अब यदि सी पंक्ति रखें तो ये हो जाएगी सी पंक्ति। ए बी और सी में अवयवी कण जो हैं वो ठीक एक्स एक्सिस पर और वाई एक्सिस पर एक दूसरे के सीध में है। अब इसमें देखो कोई भी अवयवी कण यदि मैं ये ले लूँ, कोई भी अवयवी कण ले लो, तो ये अवयवी कण जो है, ये अवयवी कण ले लिया, ये डायरेक्ट देखो इसके टच में है, इसके टच में है, इसके टच में है और इसके टच में है। ये चारों अवयवी कण मिलकर के एक वर्ग का निर्माण कर रहे हैं। तो यहाँ एक अवयवी कण कितनों के संपर्क में है, चार के संपर्क में है। तो यहाँ द्विविम वर्ग निबिड़ संकुलन और ये मिलकर के एक वर्ग का निर्माण कर रहे हैं, इसलिए इसको द्विविम वर्ग निबिड़ संकुलन कहते हैं और उपसह संयोजन संख्या हो जाएगी चार। क्लियर। नेक्स्ट है, द्विविम षटकोणीय निबिड़ संकुलन की उपसह संयोजन संख्या कितनी है? तो द्विविम षटकोणीय में देखो ये लेयर रख दी, द्विविम का मतलब टू डायमेंशनल, यानी दो दिशाओं में, एक एक्स एक्सिस पे एक वाई एक्सिस पे, यानी लंबाई बढ़ेगी और चौड़ाई बढ़ेगी लेकिन मोटाई नहीं बढ़ेगी। ये ए लेयर हो गई। इसके गर्त जो आपको दिखाई दे रहे हैं, इन गर्तों में बी लेयर रख देते हैं, ये बी लेयर हो गई, ये बी। फिर तीसरी लेयर रखते हैं अपन, जो बी परत है उसके गर्तों में यानी खड्डों में, ये तीसरी लेयर हो गई। अब देखो ए पंक्ति वाले और इस पंक्ति के, ये ए है ये बी है, तो ये वापस ए हो जाएगी, क्योंकि ये देखो अवयवी कण जो है ए पंक्ति वाले और इस ए पंक्ति वाले एक दूसरे के सीध में आ रहे हैं, तो ये A B A B type का भी कहलाता है। अब देखो लंबाई बढ़ रही है, चौड़ाई बढ़ रही है, ऊंचाई नहीं बढ़ रही है, यानी इसके ऊपर कोई लेयर नहीं है। अब देखो इनमें से कोई सी भी अवयवी कण को सेलेक्ट कर लूँ, मैं इस अवयवी कण को सेलेक्ट कर लूँ, तो इससे डायरेक्ट टच में कितने हैं, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, मिल करके क्या बनाते हैं, एक षटकोण बनाते हैं। इसलिए समन्वय संख्या हो जाएगी इसकी कितनी, उपसह संयोजन संख्या कितनी हो जाएगी, छः। क्लियर। अब देखो लास्ट सवाल है, द्विविम वर्ग निबिड़ संकुलन और द्विविम षटकोणीय निबिड़ संकुलन में अंतर। तो इसमें समन्वय संख्या होती है चार, इसमें समन्वय संख्या या उपसह संयोजन संख्या होती है छः। एक अवयवी कण चार के संपर्क में, एक अवयवी कण छः अवयवी कणों के डायरेक्ट टच में होता है। लाइक शेयर सब्सक्राइब बनता है। मिलते हैं एक नई वीडियो में।